दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy चैनल पर स्वागत है। आज की Test Your Knowledge की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 38 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में हर बार रिपीट होते हैं, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखेगा। पहला क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी निम्न में से कौन सी है? आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनाईमुडी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर वन का। दूसरा क्वेश्चन आता है, भारतीय व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा किस वर्ष में समाप्त किया गया था? 1813 में, 1813 में, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया था? मेरे प्यारे दोस्तों, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था 1773 में, 1773 में, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में आ चुका है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आता है, औरंगजेब की मृत्यु निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? औरंगजेब की मृत्यु दोस्तों अहमदनगर में हुई थी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का। अगला क्वेश्चन आता है, ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर भारत के किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल मिजोरम में, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। दोस्तों अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF के बारे में जान लीजिए। इस PDF में मैंने पूरी complete GK, complete science, current affair और Computer को कवर किया है और इस PDF को आप मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कोई भी प्रॉब्लम आए व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मैसेज कर देना और इसी व्हाट्सअप नंबर पर वन थाउजेंड के क्वेश्चन आंसर्स की फ्री PDF आपको मिल जाएगी जब आप इस PDF को परचेज कर लेंगे। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन कर लेना, आगे की सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। छठा क्वेश्चन है, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की, अ, प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है। तो छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल एंजाइम, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। नंबर सेवन है, निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अठारह सौ पचपन और छप्पन ईस्वी में, यानी कि राइट आंसर आपका डी रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, आधार कार्ड के जनक कौन है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल नंदन नीलेकणी, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट का।
अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? तो ध्यान से सुन लीजिएगा, नहीं है पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण, ये दोस्तों गुर्दे का कार्य नहीं है, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 12 जुलाई 1982 में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 10 का। अगला क्वेश्चन आता है, प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने की थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ए फ्लेमिंग ने, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 11 का। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस संविधान संशोधन द्वारा वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी लागू किया गया? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 101वां, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 12 का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, वह कौन सी जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का अधिवेशन सहजानंद सरस्वती द्वारा किया गया था? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर रहेगा पटना, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 13 का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, बराक नदी किन राज्यों की एक महत्वपूर्ण नदी है? क्वेश्चन नंबर 14 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में देखने को मिल चुका है ये वाला question. Right answer is Manipur और मिजोरम। देखिए अगर आपको क्वेश्चंस का लेवल अच्छा लग रहा है, पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा है, Test Your Knowledge की ये सभी वीडियोस आप लोग प्लेलिस्ट से भी पढ़ सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आप Topic Wise पूरा GK Science कवर करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक दोस्तों मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करना मत भूला करें, वीडियो को लाइक करके अपने भाई बहन दोस्तों को जरूर शेयर कर दिया करें जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़िए। किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में आंतरिक, अ, अशांति को हटाकर उस स्थान पर शस्त्र विद्रोह दोस्तों, अ, को रखा गया है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंतरिक अशांति को बदल के वहां पर रखा गया दोस्तों शस्त्र विद्रोह। तो ये अमेंडमेंट था दोस्तों कौन सा, चवालीसवां, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान में अध्यादेश का प्रावधान लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा भारत शासन अधिनियम 1935 से, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 16 का। अगला क्वेश्चन आता है, कांगेर राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा छत्तीसगढ़ में स्थित है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 17 का। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? तो ध्यान से पढ़िए और आंसर बताइएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, इसमें जो बी वाला मिलान है ये गलत है, यानी कि राइट आंसर आपका बी रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, श्यामली, अंजलि एवं सुजाता किस फसल की किस्में हैं? तो ये क्वेश्चन किसी एग्जाम में तो आया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कपास की ये सभी फसल, आ, मतलब किस्में हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रपति के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है, तो किसकी सलाह पर यह आपको बताना है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। अगला क्वेश्चन आता है, इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख निम्न में से किसके काल के बारे में सूचना प्रदान करता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा समुद्रगुप्त, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का। अगला क्वेश्चन आता है, इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान करने की आयु किस वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? यह किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में आ, संशोधन हुआ? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही है, राजीव गांधी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का। अगला क्वेश्चन आता है, विटामिन्स क्या होते हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कार्बनिक यौगिक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 249 संबंधित है, जल्दी से आंसर बताइएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल, देखिए राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधि शक्तियों से, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर 24 का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आता है, 1924 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कहाँ पर हुआ था दोस्तों? बेलगांव, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 25 का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा लॉर्ड वेलेंजली ने, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर 26 का। अगला क्वेश्चन आता है, मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा आपस में एक दूसरे को किस राज्य में काटती है? तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा छत्तीसगढ़ में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 27 का। अगला क्वेश्चन आता है, एक्स किरणें किस प्रकार की तरंगे हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विद्युत चुंबकीय तरंगे, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का। अगला क्वेश्चन आता है, किस भारतीय अधिनियम द्वारा पहली बार मुस्लिम समुदाय समुदाय लिए पृथक निर्वाचन मंडल की सुविधा प्रदान की गई थी? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि कई बार एग्जाम में आ चुका है, एसएससी में कई बार आ चुका है। और देखिए हाँ, ये मेरे को ध्यान आया तो मैं बता दूं कि एसएससी जीडी वाले काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारे लिए सेपरेट कोर्स बनाइए। मेरे प्यारे दोस्तों, जो वीडियोज़ अभी अपलोड कर रहा हूँ, चाहे ये Test Your Knowledge की वीडियो हो, ठीक है, चाहे आपकी जो मैं Topic wise videos upload कर रहा हूँ, ये सारी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आप एक भी वीडियो को मिस मत करिए। अब इस पर मैं एसएससी जीडी नहीं लिख रहा हूँ तो इसका मतलब ये थोड़ा ही कि ये वीडियो इंपॉर्टेंट नहीं है, भाई इसी प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। तो आप समझिए कि जितनी भी वीडियो आ रही है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, प्लेलिस्ट से पढ़िए। अगर आप प्लेलिस्ट से पढ़ेंगे कभी मार नहीं खाएंगे, कभी कोई क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि प्लेलिस्ट में लाइन से सारी वीडियोज हैं, उनको पढ़ना स्टार्ट करिए, मेहनत करिए, तब जाके सिलेक्शन होगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? भार, भारतीय परिषद अधिनियम 1909, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा 29 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, चतुर्थ स्तंभ किसे कहा जाता है? दोस्तों ये कहा जाता है प्रेस और समाचार पत्र को, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा डी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस संविधान संशोधन के अंतर्गत भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में चार भाषाएं जोड़ी गई, जिससे उनकी संख्या बढ़कर दोस्तों 22 हो गई? तो पहले देखिए 18 दोस्तों भाषाएं थी, चार भाषाएं जोड़ी गई थी। कौन से संविधान संशोधन, ये बहुत बार रिपीट होता है, तो ये था दोस्तों बानवेवा संविधान संशोधन, यानी कि 92। तो राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर 31 का, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस वेद में यज्ञों के नियम एवं विधि विधानों का संकलन के साथ साथ बलिदान विधि का वर्णन किया गया है? दोस्तों ये किया गया है यजुर्वेद में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 32 का। अगला क्वेश्चन आता है, भारत श्रीलंका के बीच अवस्थित है। तो मेरे प्यारे दोस्तों भारत और श्रीलंका के बीच में जो अवस्थित है, एक तो पाक जल संधि है, एक मन्नार की खाड़ी भी है, तो ये दोनों है दोस्तों पहला और तीसरा। तो देखिए पहला और तीसरा बी में है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 33 का। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भाखड़ा नांगल परियोजना भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। ये भी एग्जाम में कई बार आता है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 34 का। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा भाग 11 में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 35 का। अगला क्वेश्चन आता है, ताजमहल के अंदर के उद्यान को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। दोस्तों ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो जल्दी से आंसर बताइएगा, देखते हैं कितने सारे स्टूडेंट कर पाते हैं। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मुगल गार्डन के नाम से जाना जाता है, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्यों की स्थापना की बात की गई है? तो सैंतीसवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों यह आपका हो जाएगा भाग चार में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में पहली आर्थिक जनगणना कब की गई थी? तो पहली आर्थिक जनगणना मेरे प्यारे दोस्तों भारत में हुई थी 1977 में, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। यही थे अड़तीस क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन जो कि मैं इसी वीडियो से पूछता हूं और ये हर एक वीडियो के एंड में आपको मिल जाता है। अगर आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर इजीली बता देंगे। क्वेश्चन है कि ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF के साथ में 1000 के क्वेश्चन आंसर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जा रहे हैं और ये बहुत ही अच्छी डील है दोस्तों। 30% का ऑफ भी है और 1000 के क्वेश्चन आंसर्स फ्री में, यानी कि 7000 क्वेश्चन आंसर्स मिल रहे हैं मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में, जिसमें दोस्तों बिल्कुल, अ, एकदम लाइन से एक तरफ आपको GK मिल जाएगा, फिर Science मिलेगा, फिर Current Affairs मिलेगा, फिर Computer मिलेगा। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप चीज़ें कवर कर सकते हैं, चाहे आप एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, जीडी की कर रहे हैं या फिर किसी भी एग्जाम की कर रहे हैं। आप इस PDF को डाउनलोड करके दोस्तों पढ़ना स्टार्ट करिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर हमारी वेबसाइट से कर सकते हैं आप लोग इसको परचेज, या फिर हमें व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए जल्दी से फटाफट। कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है इसका आंसर जो मैंने अभी पूछा था, और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care.